नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है उसके स्वास्ते पर निर्वर करता है अगर इनसान का स्वास्ते अगर सही है तो वह है अपने जीवन में हर परकार के कारिये को सही तरीके से और सफलता पूर्वक करता चला जाएगा तो हमारा स्वास्ते सही होना बहुत जरूरी है तो दोस्तो आईए आपके स्वास्ते के बारे में ध्यान में रखते हुए आज हम आपके लिए बहुती महत्वपूर्ण टोपिक लेकर आए हैं जिहां दोस्तो बवासीर रोग का घरेलू तरीके से प्रभावी इलाज बताने जा रहा हूँ मैं आपको खूनी बवासीर का एक दिन में इलाज अगर आप बवासीर से परेशान हैं चाहे वो खूनी बवासीर हो या बादी बवासीर हो यह उपाय रामबान से कम नहीं है इस परियोग से पुरानी से पुरानी ववासीर एक से तीन दिन में सही हो जाएगी इसके इलाज से एक दिन में ही रगतस्राव बंद हो جाता है और दोस्तो यह बहुती सस्ता और आसान सा उपाय है एक बार आप इसे जरूर इस्तेमाल करके देखें दोस्तो आप नारियल की जटा लीजिए और उसे माचिस की तिली से जला लीजिए और जलने के बाद जब वो राख बन जाएगी जब भस्म बन जाएगी तो उसे आप एक सीसी में डाल लीजिए और उस नारियल की भस्म को आपको एक कप दही या एक कप छाच के साथ आपको दिन में तीन बार लेनी है जिहां दोस्तो एक बार फिर से सुन लीजिए बहुत आसान है जो आपने नारियल को जलाकर जो राख बनाई है जो भस्म बनाई है उस भस्म को तीन गराम भस्म को एक कप दही में या चाच के साथ आपको लेनी है और पूरे दिन में आपको यह दवा तीन बार परियोग करनी है लेकिन दोस्तों ध्यान रखें कि चाच या दही बिलकुल ताजा होना चाहिए खटी ना हो कैसे और कितनी भी पुरानी पाइल्स की बिमारी हो एक ही दिन में ठीक हो जाती है क्योंकि यह नुसका किसी भी परकार के रखतसराव को रोकने में कामयाब है अगर महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान अधिक मातरा में रखतसराव या फिर स्वेत परदर की बिमारी होती है उसमें भी यह बहुत कारगर है हेजा वमन या हिचकी इन रोगों में यह भस्म बहुत कामयावी है आपको थोड़ी सी भस्म लेकर एक घुट पानी के साथ आपको लेनी है और फिर देखिए इसका कमाल दोस्तो ऐसे आयुरवेदिक नुस्के बहुत से सादू संतों के द्वारा और वैदों के द्वारा आजमाए हुए हैं और आप भी यह साधारण सा नुस्का आप अपना कर देखें आपकी खूनी बवासीर चाहे वो कितनी ही पुरानी क्यों नहों इस नुस्के के इस्तेमाल से जड़ से खत्म हो जाएगी और वह भी एक से मात्र तीन दिनों के अंदर अंदर दोस्तों इसका जब आप इस्तेम इसका असर आपको नहीं लग रहा है तो आप एक दिन की बजाए लगातार तीन दिन इस तरह इस दवा का प्रियोग करें दोस्तों हम आपके लिए ऐसे छुपे हुए और अंसुने आयुर्वेदिक उपचार आपके लिए लेकर आते हैं जो आपके स्वास्ते के लिए पवासिर के लिए आपको कुछ सावधानिया बरतनी होंगी और वो सावधानिया मैं आपको बताने जा रहा हूं तेज गर्मियों के मौसम में गुद्दा को गर्म पानी से ना धोएं गर्मियों के दिनों में छत की टंकियों से या नलों में बहुत गर्म पानी आता है तो आप से मैं यही कहूंगा कि जब आप वोश कर रहे होते हैं तो गुद्दे को गरम पानी से वोश ने करें दूसरी एक बार भवासीर ठीक हो जाने के बाद बद फ्रेजी करें जैसे अत्यधिक मिर्च मसाले तेज मसालों वाले पैदार्थों का सेवन ने करें क्योंकि अगर ह भी बावसीर की शिकायत है उन्हें इन सावधानियों को रखना ही होगा किसी भी परकार का तेज मसालेदार भोजन नहीं खाना है यह थी दोस्तों नारियल की जटा को जलाकर भस्म बनाकर उसको दही या चाच के साथ प्रियोग में लेने से खूनी बावासीर का इलाज उम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद